हेलो दोस्तों, मैं अक्षय सिंह एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं और आशा करता हूं कि कल की हमारी करंट अफेयर की क्लास आपको पसंद आई होगी। जिस प्रकार से हमने आप लोगों को मोटिवेट किया, बताया, वो सब चीज़ें कैसी लगी हमें ज़रूर कमेंट करके बताएं। दोस्तों, आज सबसे पहले हम बात करने जा रहे हैं कि जिस प्रकार से यूपी ट्रिपल एस सी की जो भर्तियां होती हैं उसमें पेट के एग्जाम को कंपलसरी कर दिया गया है। उसके लिए हम आप लोगों से एक बात कहना चाहेंगे माननीय मोदी जी से, माननीय आदित्य योगीनाथ जी से, जो कि हमारे चीफ मिनिस्टर हैं, दिनेश शर्मा जी, उप सीएम केशव प्रसाद मौर्य जी से, सभी मेरा विनम्र निवेदन है और हाथ जोड़ के कटिबद्ध निवेदन मैं करता हूं कि पेट की एग्जाम की डेट, जैसे जो पेट के लिए योग्यता रखी गई है हाई स्कूल या इंटर, और पेट एक कंपलसरी एग्जाम दे दिया गया है यूपी ट्रिपल एस सी के लिए। तो हम आप लोगों से बस यही गुजारिश करना चाहेंगे कि अभी भी 10 से 15 लाख बच्चे यूपी में ऐसे हैं जिन्होंने पेट का फॉर्म अप्लाई नहीं किया है। कहीं ना कहीं उनका रजिस्ट्रेशन हो गया है, उनकी पेमेंट नहीं हो पाई है। इस दायरे से, इस नज़रिए से और इस मुहिम पे गवर्नमेंट को काम करना चाहिए। स्टेट गवर्नमेंट को वेबसाइट को फिर से ओपन करना चाहिए, क्योंकि सरकार का इसमें कोई घाटा नहीं है, इसमें घाटा बच्चों का हो रहा है। जो बच्चा अलग-अलग गांव से निकलकर, अलग-अलग ज़िलों से निकलकर अलग-अलग जगह में पढ़ाई करने जा रहा है, अपने सपनों को सजो रहा है, उसके लिए हो सकता है ये अंतिम प्रयास हो और उस अंतिम प्रयास में वो एग्जाम ना दे पाए। तो मेरी सरकार से यही विनम्र निवेदन है, मैं यही कटिबद्ध निवेदन करता हूँ और पूरे यूपी के स्टूडेंट से मैं निवेदन करता हूँ और यूट्यूब पे जितने भी चैनल हैं, आप लोग प्लीज़ पैसा कमाने का जरिया तो अच्छा बना के रखे हैं, ये चीज़ें अच्छी हैं, आप अपने प्लेटफॉर्म को तैयार रखिए, मैं भी उसी प्लेटफॉर्म में से हूँ। लेकिन जब स्टूडेंट रहेगा तो हम और आप अवश्य रहेंगे, क्योंकि एक स्टूडेंट की गरिमा उसके शिक्षक से जुड़ी होती है। और आज हमारे स्टूडेंट हमसे हमारा समय मांग रहे हैं कि हम उनके लिए कुछ अच्छा कर पाएँ। कल नीलेश नीलेश प्रताप सिंह जी ने, जो कि पैरामाउंट कोचिंग के हेड हैं, मुखर्जी नगर दिल्ली से लाइव थे फेसबुक पे, उन्होंने बताया भी और उन्होंने मोदी जी को ट्वीट किया, योगी जी को ट्वीट किया कि जो भी बच्चे अभी पेट के लिए रजिस्ट्रेशन नहीं करा पाए हैं उनके लिए कुछ टाइम मैनेजमेंट बढ़ाया जाए, 10 से 15 दिन का टाइम मैनेजमेंट बढ़ाया जाए। तो मैं नीलेश भैया का धन्यवाद देता हूँ कि उन्होंने ऐसी मुहिम छेड़ी। अगर आप सभी लोग यूट्यूब में जितने भी चैनल हैं और आप सभी लोग अपने अपने मत रखें, जितने यूपी में चैनल्स हैं, यूपी के जो कैंडिडेट्स हैं, यूट्यूबर हैं, जो ऑल इंडिया में कहीं कहीं अपने चैनल बना के लोगों को शिक्षा दे रहे हैं, तो इससे बड़ी शिक्षा हमारे लिए कुछ नहीं होगी कि बच्चों का भविष्य है। आज भी 10-15 लाख बच्चे हमारे अभी पेट के लिए अप्लाई नहीं कर पाए हैं, तो सरकार से हम लोग निवेदन करें और माननीय योगी जी से हम लोग निवेदन करते हैं, शिक्षा मंत्री जी से निवेदन करते हैं कि एक बार फिर से इस साइट को रीओपन किया जाए और बच्चे अपने भविष्य को फिर से पटरी पर ला सकें। कोरोना काल ने लोगों की ज़िंदगी छीनी है, लोगों की रोजी रोटी छीनी है, लोगों की नौकरियां छीनी है। लेकिन उसी कोरोना काल के बीच में गवर्नमेंट को ये प्लानिंग भी करनी चाहिए थी कि जैसे ही पेट के एग्जाम के लिए रजिस्ट्रेशन की डेट रखी जाए तो उसको कहीं ना कहीं और ज़्यादा टाइम के लिए बढ़ाया जाए, क्योंकि साइट यहाँ पे सर्वर प्रॉब्लम आ रही थी। सात पिछले सात आठ दिनों से सर्वर प्रॉब्लम थी और लोग कर नहीं पा रहे थे। बहुत सारे बच्चे थे जो बहुत दूर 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 दराज में थे, गांव में थे, उन्होंने अपने मोबाइल से भी कोशिश की, लैपटॉप से कोशिश की, जिनके संपर्क में जो था उन्होंने अपनी कोशिश भर प्रयास किया, लेकिन उन प्रयास में वो नाकामयाब रहे, क्योंकि 25 जून 2021 को ये साइट बंद कर दी गई है। तो प्लीज़ हमारी रिक्वेस्ट है माननीय योगी जी से और माननीय प्रधानमंत्री जी से कि आप सभी लोग शिक्षा के रूप में जो भी प्रयास कर रहे हैं, बहुत अच्छे प्रयास हैं आप लोगों के, लेकिन एक और प्रयास स्टेट गवर्नमेंट की जो जनता है, जो यूपी ट्रिपल एस सी के एग्जाम होने वाले हैं जिसमें पेट अनिवार्य कर दिया गया है, उनके लिए प्लीज़ इन बच्चों के भविष्य के लिए एक बार फिर से इस साइट को रीओपन कर दिया जाए। तो दोस्तों आपको मेरा सुझाव कैसा लगा? अगर सुझाव अच्छा लगा है तो आप लोग कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं, और आशा करते हैं कि आप सभी स्टूडेंट्स हमारी बात से सहमत होंगे, यूट्यूबर जितने भी यूट्यूबर होंगे वो हमारी बात से सहमत होंगे। और अगर आप सभी लोग सहमत हैं तो प्लीज़ कमेंट करें, और आप अपने माध्यम से, यूट्यूब के माध्यम से, आप सोशल मीडिया का इतना बड़ा प्लेटफॉर्म है, इसके माध्यम से आप अपनी बात को रखें और सरकार तक पहुंचाएं, ताकि जिन बच्चों का भविष्य अंधकार में जा रहा है उनको एक रोशनी मिल सके। आइए करंट अफेयर के क्लास में जुड़ते हैं 28 जून 2021 के करंट अफेयर के साथ, देश और विदेश की घटनाओं के साथ। प्रधानमंत्री श्री narendra modi ने हाल ही में किस शहर में जेन गार्डन तथा काइजन एकेडमी का उद्घाटन किया है? तो इसका सही आंसर है ahmedabad. प्रधानमंत्री श्री narendra modi ने हाल ही में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ए एम ए ahmedabad में जेन गार्डन तथा काइजन एकेडमी का उद्घाटन किया है। उन्होंने अपने भाषण में जेन गार्डन तथा काइजन एकेडमी को एकेडमी के समर्पण को भारत जापान संबंधों की सहजता और आधुनिकता का प्रमाण बताया है। हाल ही में किसने जम्मू कश्मीर के कठुआ जिले में मेगा क्विंटल क्षमता वाले बीज प्रसंस्करण संयंत्र का उद्घाटन किया है? तो इसका सही आंसर है dr jitendra singh. कठुआ जिले में 16 लाख बीज उत्पादन तथा 24 लाख बीज प्रसंस्करण क्षमता वाले मेगा क्विंटल बीज प्रसंस्करण का उद्घाटन किया है। उन्होंने कहा है कि इससे भारतीय किसानों की आय दुगनी होगी। डीआरडीओ ने हाल ही में किस राज्य के चांदीपुर तट पर एकीकृत परीक्षण रेंज में 122 एमएम कैलिबर रॉकेट के उन्नत संस्करण का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों odisha. रक्षा अनुसंधान विकास संगठन डीआरडीओ ने हाल ही में odisha के चांदीपुर में एकीकृत परीक्षण रेंज में एक मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर से स्वदेशी रूप से विकसित 122 एमएम की कैलिबर रॉकेट के उन्नत और रेंज संस्करणों का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। इन रॉकेट को भारतीय सेना में उपयोग करने के लिए विकसित किया गया है। तो दोस्तों डीआरडीओ की अगर हम बात करते हैं तो डीआरडीओ का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है और डीआरडीओ का मुख्यालय कहाँ पे स्थित है और डीआरडीओ का मोटो क्या है और डीआरडीओ के वर्तमान अध्यक्ष कौन है, हमें ज़रूर से ज़रूर बताएं। जिस भी स्टूडेंट को पता है, अगर नहीं पता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और जो हमने डीआरडीओ पे वीडियो डाला है उसको आप देख सकते हैं, उसमें डीआरडीओ की पूरी डिटेल बताई गई है। भारत में हाल ही में कोविड नाइन्टीन टीकाकरण का आंकड़ा कितने करोड़ तक पहुंच गया है? तो इसका सही आंसर है बत्तीस करोड़। भारत में हाल ही में कोविड नाइन्टीन टीकाकरण की संख्या लगभग बत्तीस करोड़ के आसपास पहुंच चुकी है और इसमें अनुमानित बताया जा रहा है बत्तीस करोड़ ग्यारह लाख तैंतालीस हजार छह सौ उनचास लोगों को टीकाकरण हो चुका है। अब तक हरियाणा, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र तथा तमिलनाडु में टीकाकरण का कार्य लगातार तेजी से चल रहा है। इन राज्यों में अठारह से लेकर चवालीस साल तक के लोगों को टीकाकरण की डोज दी जा चुकी है। तैराक sajan prakash हाल ही में टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाले कौन से भारतीय तैराक बन गए हैं? तो इसका सही आंसर है पहले केरल के रहने वाले तैराक प्रकाश हाल ही में टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाले भारत के पहले तैराक बन गए हैं। उन्होंने रोम में सेटे कोली ट्रॉफी में पुरुषों की 200 मीटर बटरफ्लाई स्पर्धा में एक मिनट 56.38 सेकंड का समय निकालकर यह उपलब्धि अपने नाम की है। उन्होंने 2015 में केरल में राष्ट्रीय खेलों में छह स्वर्ण और तीन सिल्वर पदक भी जीते हैं। निम्न में से किस iit संस्थान ने हाल ही में कोविड नाइन्टीन के लिए रैपिड एंटीजन टेस्ट किट विकसित की है? तो इसका सही आंसर है iit delhi. iit delhi ने हाल ही में कोविड नाइन्टीन के लिए रैपिड एंटीजन टेस्ट किट विकसित की है, जिसे हाल ही में शिक्षा राज्य मंत्री संजय धोत्रे ने लॉन्च किया है। इस किट को डॉक्टर हरपाल सिंह के नेतृत्व में शोधकर्ताओं ने विकसित किया है। वे iit delhi में सेंटर फॉर बायोमेडिकल इंजीनियरिंग में प्रोफेसर पद पर तैनात हैं। विदेशी प्रजातियों वाले फलों के निर्यात को बढ़ावा देने के लिए dragon fruit को हाल ही में किस देश में निर्यात किया गया है? तो इसका सही आंसर है संयुक्त अरब अमीरात। विदेशी प्रजातियों वाले फलों के निर्यात को बढ़ावा देने के लिए हाल ही में फाइबर और खनिज से भरपूर dragon fruit, जिसे कमलम भी कहा जाता है, की पहली खेप संयुक्त अरब अमीरात में निर्यात की गई है। इस खेप को महाराष्ट्र के सांगली जिले के तड़ासर गांव के किसानों से मंगाई गई है। इस dragon fruit का वैज्ञानिक नाम हाइलोसेरेस सुंडाटस है। निम्न में से किस देश के स्वास्थ्य मंत्री मैट हैनकॉक ने हाल ही में अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? तो इसका सही आंसर है britain. britain के स्वास्थ्य मंत्री मैट हैनकॉक ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। उनके ऊपर सोशल डिस्टेंसिंग तोड़ने का आरोप लगाया गया था, जिसके बाद उन्होंने अपना यह इस्तीफा प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन को भेजा है, जिसमें लिखा है कि इस महामारी में जितने लोगों ने भी अपनी कुर्बानियां दी हैं, उन्हें देखते हुए अगर हम उनके साथ कुछ गलत करते हैं तो हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम ईमानदार रहें। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको करंट अफेयर्स की क्लास, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको थॉट अच्छे लग रहे हैं, आपके स्टूडेंट पर्पस में आप तैयारी कर रहे हैं और स्टूडेंट के अकॉर्डिंग में आप लोगों से, आप लोगों के अंतर्गत, आप लोगों के पक्ष में मैं बोल रहा हूँ, जो भी बातें समाज के सामने रख पा रहा हूँ, अगर आप लोगों को सही लग रहा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और युवा एक राष्ट्र की हड्डी है। विवेकानंद जी ने कहा था, जब तक एक देश का युवा नौजवान है और युवा सर्वगुण संपन्न है, तब तक वह राष्ट्र किसी का भी गुलाम नहीं हो सकता है। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। मिलते हैं कल के करंट अफेयर्स क्लास में फिर से। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।